मैं हूं कुमार गौरो और आज आपको मैं बढ़ता आने वाला हूं D++ में कैसे compiler को fix करते हैं कभी कभी क्या होता है जा आप D++ अब सही से install कर लेते हैं और इसके बाद भी आपका compiler सही से काम नहीं करता है आपको लगता है compiler में error है सही से run करता है लेकिन वह output नहीं दिखाता है जैसे मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर आप पूरे इंटरनेट पर सर्च करके हाँ जाओगे फिर भी आपको नहीं मिलेगा आपको कैसे fix करें यह मैं बहुत दिने तो मैं खुद परसान था लेकिन मैं इसका रूड लिया हूं जैसको कैसे solve करते हैं तो चलिए इसके लिए हमें कुछ नहीं करना है जैस हमें यहां पर जाना है फिर आपको यहां जैसे आप जाए यहां प्रोफाइलिंग किजिए और इसके बाद यहां इसको रूं कराएं अब यह देखिए यह सही से रूं कर रहा है यह मैं खुद बहुत दिनों परसान था मैं आपको दूसरा इक प्रोग्राम भी दिखा देता हूं इसको भी मैं आपको यहां से रूं कर दिखा देता हूं यह देखिए यह अफसाई से काम कर यह छोटा सा एरर आपको पूरा जहां वीडियो पर यूट्यूब पर सर्च करें पर गूगल पर सर्च करें उस सब कोई बता रखा है कि आपको इसको इसके लिए आपको कुछ नहीं चेंड करना पड़ेगा जस्ट आप यहां से जाके अपना यह 64-bit का फॉफाइलिंग करें और इसको यह सही से रण करेगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन दबना ना भूले अब आ सब्सक्राइब तायलिट